अगर किसी kidney रोगी का क्रिएटिनिन यूरिया कम नहीं हो रहा है तो ये वीडियो उसके लिए रहने वाला है। अगर ये वीडियो वो पूरा देखता है और इसमें बताए गए तरीकों का इस्तेमाल करता है तो इससे उसका क्रिएटिनिन यूरिया बहुत तेज़ी से कम होने लगेगा और उसका जो क्रिएटिनिन यूरिया बढ़ने की दर है वो भी कम होती चली जाएगी। तो मैं अनिल कुमार आप लोगों का स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है health inning, और ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सभी kidney रोगियों के लिए, तो कृपया पूरा वीडियो देखना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। kidney में जब इन्फेक्शन लग जाता है और जब kidney का साइज सिकुड़ने लगता है, जब भी कोई व्यक्ति सीकेडी रोगी होता है तो उसका क्रिएटिनिन यूरिया बढ़ने लग जाता है। और ये क्रिएटिनिन यूरिया बढ़ने के बहुत सारे कारण होते हैं, जैसे कि मैं पहले भी कई बार बता चुका हूँ, ये हमारे खाने पीने की आदतों से भी बढ़ते हैं, साथ में ये हमारे मसल्स द्वारा भी क्रिएटिनिन बनाया जाता है और यूरिया हमारे लीवर द्वारा जनरेट किया जाता है। हम जब ज़्यादा तेल मसालों वाला खाना खाते हैं तो उससे यूरिया बढ़ने लगता है। जितना क्रिएटिनिन घातक होता है मानव शरीर के लिए, उतना ही यूरिया भी घातक होता है मानव शरीर के लिए। अगर क्रिएटिनिन यूरिया बहुत तेज़ी से बढ़ रहा होता है तो व्यक्ति की बहुत ज़्यादा तबीयत खराब होने लग जाती है, शरीर में ऑक्सीजन का लेवल गिरने लग जाता है और उसके ब्लड के अंदर बहुत सारी अशुद्धियाँ मिलने लग जाती हैं। ऐसे में वो ज़्यादा दिन तक सर्वाइव नहीं कर पाता है। अगर किसी व्यक्ति का क्रिएटिनिन सात तक है तो वो उसको जो मैं तरीके बताऊंगा उससे कम कर सकता है। अगर किसी का क्रिएटिनिन ऑलरेडी दस है और वो चाहता है कि मैंने जो तरीके बताए हैं उससे उसका क्रिएटिनिन एकदम से कम हो जाए, तो एकदम से तो कम नहीं होगा, थोड़ा समय लगता है दो तीन दिन का, लेकिन इन दो तीन दिनों में आपका जो क्रिएटिनिन दस है वो और भी तेज़ी से बढ़ने लगेगा और ये आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत देने लगेगा। तो आप सबसे पहले क्या करें कि जब आपका क्रिएटिनिन दस या पंद्रह या अठारह या बीस है तो ऐसी अवस्था में आप बिल्कुल चिंता करें और तुरंत डायलिसिस करवा लें। एक डायलिसिस या दो डायलिसिस तो करवा लें। इससे क्या होगा कि आपका ब्लड का फिल्ट्रेशन हो जाएगा, आपके ब्लड के अंदर ऑक्सीजन लेवल अच्छा हो जाएगा। आपका क्रिएटिनिन दस था तो वो तीन पे आ जाएगा डायलिसिस के बाद। अगर यूरिया आपका ढाई सौ है, तीन सौ है, दो सौ है तो आपका यूरिया भी पचास तक आ जाएगा। आप डायलिसिस जो टेक्नीशियंस होते हैं उनको बोल करके यूरिया लगवा सकते हैं। यूरिया अलग से लगाया जाता है जिसको के टी वाई बोलते हैं। के टी वाई के अंदर ही यूरिया को लगाया जाता है और यूरिया जितना ज़्यादा बढ़ा होता है नॉर्मल वैल्यू से उतना वो लगा देते हैं और यूरिया भी कम हो जाता है। तो उसके बाद ही आप मेरे बताए हुए तरीकों का इस्तेमाल करें तो इससे आपको ज़्यादा बेनिफिट दिखेगा। सबसे पहले तो जितने भी क्रिएटिनिन यूरिया बढ़ने की समस्या होती है वो खाने पीने से होती है। तो मैं kidney रोगी को हमेशा बोलता हूँ कि देखिए, अगर आप डायलिसिस नहीं करा रहे हैं और आप सिर्फ ayurvedic दवाइयों के सहारे से और अपनी डाइट के सहारे से क्रिएटिनिन यूरिया कम करना चाहते हैं तो अपने को आपको डाइट कॉन्शियस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको ऐसी डाइट लेनी है जिससे आपका क्रिएटिनिन यूरिया ना बढ़े। आपको कोई भी प्रोटीन रिच फूड नहीं खाना है, आपको मीट, अंडे ये सब नहीं खाना है। बहुत से लोग मजाक समझते हैं इस चीज़ों को और मजाक समझने की वजह से ही उनकी तबीयत ख़राब हो जाती है, फिर वो फटाक से kidney transplant भी करा लेते हैं, उसके बाद उनकी दोबारा kidney भी ख़राब हो जाती है, क्योंकि ऐसे लोग बहुत ज़्यादा लापरवाह होते हैं। उनको ना तो अपनी परवाह होती है और ना ही जो बंदा उसको kidney देने वाला है उसकी परवाह होती है। ऐसे लोग जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा अपने बारे में सोचते हैं, उसको ना तो दूसरे से मतलब है ना अपनी हेल्थ से मतलब है। तो कभी भी अगर आपका क्रिएटिनिन आपको कम करना है तो डाइट पर बहुत ज़्यादा फोकस देना होगा। आपको कुछ भी ऐसा आहार नहीं खाना है जो आपको नुकसान करे। मैं आपको डाइट का लिंक भी दे दूंगा तो उससे आप समझ पाएंगे। तो यूरिया जो होता है, यूरिया कम करने के लिए आपको तेल मसाले वाला खाना बिल्कुल नहीं खाना, ऑयली फूड बिल्कुल नहीं खाना, चाय कॉफ़ी इनका सेवन बहुत सीमित मात्रा में करना है, दूध बहुत कम मात्रा में ही लेना है। तो इन सब चीज़ों पे जब आप फोकस करेंगे और इन चीज़ों को जब आप अवॉइड करना सीखेंगे, इनको जब भी लेंगे जब इनकी ज़रूरत होगी, तो आपका यूरिया भी कम बनेगा। अब बहुत से kidney रोगी की बॉडी के अंदर पानी इकट्ठा होने लग जाता है। पानी इकट्ठे होने के कई कारण होते हैं। एक तो उनको यूरिन अच्छी क्वांटिटी में नहीं आ रहा होता है, जिसकी वजह से उनकी बॉडी में एक्सेस फ्लूइड जमा होता है और वो यूरिन के जरिए नहीं निकल पा रहा होता है। तो ऐसे पेशेंट को ज़्यादा से ज़्यादा चलना चाहिए। जितना ज़्यादा वो चलेंगे, जितना ज़्यादा दो चार घंटे के लिए वो टहलेंगे, अब तो गर्मियाँ आ गई हैं, वो जितना ज़्यादा टहलेंगे उतना ज़्यादा पसीना आएगा, उतना ज़्यादा स्वेटिंग होगी उनकी बॉडी में और ज़्यादा से ज़्यादा उनके शरीर से क्रिएटिनिन, यूरिया और पानी भी बाहर निकलेगा। डॉक्टर विश्वरूप रॉय चौधरी का जो वाटर टैंक है उसमें भी यही प्रोसेस अपनाया जाता है। चालीस डिग्री तापमान में पानी गर्म होता है और बंदे को उसमें लिटा दिया जाता है गर्दन तक पानी करके, तो इससे उसकी बॉडी का जो हीटिंग लेवल होता है वो इंक्रीज़ होने लगता है, उससे उसको पसीना आने लगता है, इससे उसका ब्लड का फ्लो बहुत तेज़ी से बढ़ने लगता है, तो उसके सारे ऑर्गन्स में बहुत अच्छी तरीके से ब्लड जा रहा होता है। तो ये सब आप अपने घर में भी कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई हीटिंग मैट है या आपके पास गर्म पानी करने की व्यवस्था है तो आप ऐसे करके उसको कर सकते हैं। अब बात करते हैं दवाइयों के ऊपर कि दवाइयाँ भी बहुत ज़्यादा अहम भूमिका अदा करती हैं क्रिएटिनिन यूरिया को कम करने के लिए। तो देखिए, मैंने बहुत सारी दवाइयाँ ऑलरेडी आपको बताई हुई हैं, मैं नई नई मेडिसिन्स बताता रहता हूँ, क्योंकि देखिए बीस पच्चीस साल के लिए आप क्रिएटिनिन यूरिया को कम जब ही कर सकते हैं जब आप दवाइयाँ बदलते रहते हैं। एक दवाई कुछ समय बाद अपना असर करना बंद कर देती है, ये एक बहुत कड़वी सच्चाई है, पर ये सच्चाई है, इसको मानना पड़ेगा आप सबको। जो भी बहुत लंबे समय से इस चीज़ को देख रहे हैं या इस चीज़ पर चल रहे हैं तो उनको पता होगा कि वो कितनी दवाइयाँ अभी तक चेंज कर चुके हैं। तो बहुत से लोगों को ये सब मजाक लगता है और ये मजाक वाले जो बंदे होते हैं ना, ये रियल में कभी अपने आप को सीरियस नहीं लेते हैं, ये अपनी इनका बहुत पैसा होता है, इनके बात ये इनके माँ बाप ने अच्छा पैसा कमाया होता है तो ये मौज मार रहे होते हैं, इसलिए ये kidney transplant भी जल्दी से करा लेते हैं या फिर वो kidney भी ख़राब कर लेते हैं। उसके बाद फिर ये आकर के दूसरों को परेशान करते हैं और सोचते हैं कि हमारी वो जो ट्रांसप्लांट kidney है वो ठीक हो जाए। देखिए सच कड़वा होता है और मेरे पास ऐसे हज़ारों कमेंट आते हैं डेली के, तो मैं उनको क्या बोलूँ मुझे ये समझ में नहीं आता है। तो देखिए आपने पहले ट्रांसप्लांट करा लिया और आप चाहते हैं आपकी kidney ठीक हो जाए दोबारा से ग्राफ्टेड kidney, तो वो कभी नहीं हो सकता। आपको डायलिसिस पर जाना पड़ेगा तो आप बस जाना ही पड़ेगा, आप कुछ नहीं कर सकते। आपके पास पैसा बहुत है, आप देते रहिए ayurvedic डॉक्टरों को, तो आपको दिल में एक सद्भावना बनी रहेगी कि हाँ भाई वहाँ से ठीक हो रहे हैं, हाँ भाई यहाँ से ठीक हो रहे हैं, हाँ भाई यहाँ से ठीक हो रहे हैं, तो आप बस ऐसे ही करते रहेंगे। जो लोग रियल में अपनी हेल्थ को बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं उन लोगों के लिए मैं मेडिसिन्स बताऊंगा। देखिए मैंने बहुत सी मेडिसिन्स आप लोगों को ऑलरेडी बताता रहता हूं और ये जो मेडिसिन्स है मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। मैं इसका लिंक आपको दे दूंगा, वीडियो पूरी देखिएगा, वीडियो के एंड में एंड पे जाता है उसमें इस वीडियो का लिंक आएगा, तो आप वहाँ से वहाँ पर जा कर के क्लिक करके उन दवाइयों की वीडियोस को देख सकते हैं। मैं सबसे बेस्ट मेडिसिन का लिंक दूंगा आपको एंड स्क्रीन पे, तो वो मेडिसिन रियल में काम करेगी आपके ऊपर। अगर आपका क्रिएटिनिन सात आठ के अंडर है तो, अगर दस बारह पंद्रह है तो प्लीज़ डायलिसिस ज़रूर करवाएं, एक या दो। देखिए मेरा काम है आपको सही राय देना, मैं ये नहीं चाहता कि आपका बुरा हो। बाकी अगर आपको कोई भी कहता है कि आपका डायलिसिस आप कराने की ज़रूरत नहीं है, आपका क्रिएटिनिन बीस है कम हो जाएगा, तो देखिए आप रिस्क ले रहे हैं अपने ऊपर। और लाइफ है, आप जिंदा हैं तो सब कुछ देखेंगे, लेकिन लाइफ ही नहीं रहेगी तो कहाँ से आप कुछ देख पाएंगे, आपकी लाइफ का गेम ओवर हो जाएगा। इसलिए इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखें। तो फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें और फ्रेंड वीडियो को शेयर प्लीज़ ज़रूर करिए। आप लोग वीडियो शेयर नहीं करते हैं।